हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके Laptop या फिर computer me Taskbar gayab hogya hai, उसमें कोई भी ऐप आपको दिखाई नहीं दे रही है, Taskbar बिल्कुल blank hogya hai, उसमें कुछ भी एप्लीकेशंस नज़र नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड की मदद से कंट्रोल, शिफ्ट और स्केप बटन दबा के इस तरीके से टास्क मैनेजर को ओपन कर लें। इसके बाद फाइल पे क्लिक करें और रन न्यू टास्क का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको लिखना है इस तरीके से रेज एडिट, लिख देता हूं मैं R E G E D I T, reg edit. Okay कर लें, ओपन कर लें और यस कर लें। ठीक है, यहाँ से इसे कट कर दें। इस तरीके से आपका रजिस्ट्री एडिटर खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये एरो पे क्लिक करके मैं इसे बंद कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर एच की लोकल मशीन पे आना है, इस एरो पे क्लिक करना है और यहाँ आप सॉफ्टवेयर पे क्लिक करें, माइक्रोसॉफ्ट पे क्लिक करें, विंडोज ढूंढ लें, ये रहा विंडोज, करंट वर्जन ढूंढे, करंट वर्जन तो ये रहा, शेल ढूंढ ले, शेल, ये रहा शेल, इस पे क्लिक करें। इसके बाद आप अपडेट पे क्लिक करें, अपडेट यहाँ पे, और पैकेजेस पे क्लिक कर लें। ठीक है, पैकेजेस पे इस तरीके से क्लिक कर लें और यहाँ पर आ जाएं, इस तरफ आ जाएं। इसके बाद आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है, न्यू, न्यू पे आ जाना है और डी वन थर्टी टू बिट इस पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपको न्यू वैल्यू दिख जाएगी। यहाँ पर आपको लिखना है, जैसा मैं लिख रहा हूँ वैसा ही लिखिए, जैसा कैपिटल रखता हूँ वैसा कैपिटल रखिए। ठीक है, इसका नाम लिखना है un, U N, undocking, undocking disabled, D I S A B L E D, undocking disabled. ठीक है, इस पे दो, इस पे यहाँ कहीं पे भी क्लिक कर दे। इसके बाद इस पे राइट क्लिक करें, मॉडिफाई पे क्लिक करें और डेसिमल पे क्लिक करें और इसकी वैल्यू एक दे दे और ओके कर दे। ठीक है, इसके बाद कट करें।
और वैसे ही आपका यहाँ पर शो हो जा होने लग जाएगा। यहाँ पर आपको आपके सारे Taskbar शो हो जाएंगे जो भी icon थे। और इसके बाद एक और सेटिंग ज़रूरी है, आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करें, सेटिंग्स में आए और विंडोज़ अपडेट में जाकर देख लें कोई विंडोज़ अपडेट तो नहीं आया है। देखिए यहाँ पर आया है, तो रीस्टार्ट now पे क्लिक करके विंडोज़ को अपडेट कर लें। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से सही हो जाएगी, दोबारा ये प्रॉब्लम नहीं आएगी।